हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, हज 2022 के हवाले से खबर आ चुकी है। इसके अलावा COVAXIN को लेकर भी महत्वपूर्ण अपडेट आई है। तो पहले मैं बात करता हूं हज 2022 को लेकर। तो भारत के केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने हज 2022 के लिए इंडिया से जो भी लोग जाएंगे उनके लिए विस्तृत गाइडलाइन जारी कर दिया, उसके लिए अनाउंसमेंट कर दिया गया। हज 2022 के लिए आवेदन यानी एप्लीकेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, 1 नवंबर यानी कल से ही शुरू हो चुकी है और इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है, आखिरी तारीख जो रखी गई है आवेदन के लिए, वो 31 जनवरी 2022 रखी गई है। 1 नवंबर 2021 से 31 जनवरी 2022 के दरमियान आवेदन कर सकते हैं। जो लोग हज के लिए जाना चाहते हैं उनके लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। जो एज लिमिट रखी गई यानी जो उम्र की सीमा रखी गई है वो पैंसठ साल रखी गई, यानी पैंसठ साल से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। इसके अलावा जो पासपोर्ट पे पासपोर्ट की वैलिडिटी होनी चाहिए, यानी जो पासपोर्ट की वैलिडिटी होनी चाहिए वो 31 दिसंबर 2022 तक ज़रूर होनी चाहिए। उससे कम अगर आपके पासपोर्ट में वैलिडिटी है तो फिर हज 2022 के लिए आवेदन नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा 10 डिपार्चर पॉइंट बनाए गए इंडिया से, जहां से हज के लिए फ़्लाइट जाएंगी वो लखनऊ है, दिल्ली है, मुंबई है, कोलकाता है, कोचीन है, अहमदाबाद है, हैदराबाद है, गुवाहाटी है, श्रीनगर है और इसके अलावा बेंगलुरु है। तो 10 डिपार्चर पॉइंट बनाए गए हैं इंडिया से, जहां से हज 2022 के लिए फ़्लाइट जाएंगी। विस्तृत गाइडलाइन जारी कर दिए गए हैं हज कमेटी ऑफ इंडिया के द्वारा। तो जो एलिजिबल हैं, जो लोग हज करना चाहते हैं उनके लिए विस्तृत गाइडलाइन जारी कर दी गई हज हज कमेटी ऑफ इंडिया की साइट पर। हज 2022 के लिए आवेदन जो है वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन स्वीकार किए जाएंगे, ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। इसके अलावा हज 2022 के लिए सऊदी गवर्नमेंट जो भी फैसला लेगी वो फैसला अंतिम होगा, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कोरोना को लेकर आए दिन कुछ ना कुछ होता रहता है, घटनाक्रम बदलता रहता है। तो इसलिए हज 2022 को लेकर जो भी फैसला होगा वो अंतिम तौर पर सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से ही फैसला होगा। बहरहाल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, हज कमेटी ऑफ इंडिया ने इसके बारे में विस्तृत गाइडलाइन जारी कर दी है। तो जो भी लोग एलिजिबल हैं, अगर आवेदन करना चाहते हैं, अल्लाह पाक ने आपको तौफीक दी है, इस लायक आपको बनाया है, तो आप आवेदन कर सकते हैं हज 2022 के लिए। बहरहाल दोस्तों, ये एक अच्छी खबर आई है कि इंशाअल्लाह इस बार आप जाएंगे हज के लिए, जो भी लोग जाना चाहते हैं। तो ये हज 2022 को लेकर दोस्तों अपडेट थी। अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। तो COVAXIN को लेकर अगली अपडेट है दोस्तों। तो आप सबको पता है कि COVAXIN को लेकर डब्ल्यू एच ओ कुछ ना कुछ टाल मटोल करता रहता है और भारत बायोटेक से नई नई जानकारी मांगता रहता है, जिसकी वजह से डब्ल्यू एच ओ COVAXIN को अप्रूव करने में लेट कर रहा है, देरी कर रहा है। लेकिन बहुत सारे ऐसे देश हैं जो COVAXIN को बिना डब्ल्यू एच ओ की मंजूरी के अपने यहाँ मंजूर कर रहे हैं, उसको अप्रूवल दे रहे हैं। तो अब एक और देश है जिसने COVAXIN को अप्रूवल दे दिया है। जी हाँ, ऑस्ट्रेलिया ने भी COVAXIN को अप्रूवल दे दिया है कि जो भी लोग COVAXIN लगवाकर इंडिया से ऑस्ट्रेलिया आना चाहते हैं वो लोग आ सकते हैं, एलिजिबल हैं, उनको आने के लिए इजाज़त है। तो अब टोटल 10 देश हो चुके हैं जिन्होंने COVAXIN को मंजूरी दे दी है, जिसमें एक है नेपाल, दूसरा है ईरान, तीसरा है ओमान, चौथा है मॉरिशस और पांचवा है फिलीपींस, छठा है श्रीलंका, सातवां है ग्रीक और आठवां है मैक्सिको, नौवां है जिम्बाब्वे और दसवां है ऑस्ट्रेलिया। तो 10 ऐसे देश हैं जिन्होंने COVAXIN को मंजूरी दे दी है। यानी अगर आपने कोविशील्ड वैक्सीन इंडिया में नहीं लगवाई है और COVAXIN लगवा ली है तो इन 10 देशों में अब आप यात्रा कर सकते हैं। 10 देशों ने COVAXIN को मंजूरी दे दी है। बहरहाल COVAXIN के अप्रूवल को लेकर कल यानी 3 नवंबर को WHO की मीटिंग होने जा रही है, एडवाइजरी ग्रुप की मीटिंग होने जा रही है, टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप की। उसमें देखते हैं दोस्तों क्या कुछ निकल कर आता है। बहरहाल दोस्तों ये कुछ अपडेट थी। अभी इंडिया सऊदी डायरेक्ट फ्लाइट को लेकर नई अपडेट कुछ भी नहीं आई है। जैसे ही कोई अपडेट आती है वो दोस्तों आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।